लिजे सवेरा हम एड्मिन आफिस आ गए हैं और ये हैं हमारी एड्मिन मिस निघद ये आपको क्लास का टाइम और देगर मालुमात पर आहम कर देंगी मिस निघद ये सवेरा हैं न्यू इस्टुडेंट हैं आप इनको गाइड कर दें फिर मैं इनको इनके टीचर्स से मिलवा दूँगी असलाम अलेकुम सवेरा कैसी हैं आप वालेकुम सलाम, अलहम्दुलिल्ला, मैं ठीक हो मिस मेरी शायद आप से ही फोन पर बात हुई थी जी, आपकी मुझसे ही बात हुई थी ओके, तो आपने कंप्यूटर और कुकिंग कोर्स के लिए अप्राई किया है जी मिस, मैंने इन दोनों क्लासिस के लिए इन्रोल किया है ओकी, आप दो मिनिट बैठें, मैं आपका फॉर्म फिल कर दूँ ओके, ठीक है, आपकी कुकिंग क्लास दोपहर में हुआ करेगी और कंप्यूटर क्लास मॉर्निंग में अभी आपकी कंप्यूटर क्लास का टाइम है मरियम आपको कंप्यूटर क्लास तक ले जाएंगी और आपके टीचर आलियान से भी आपको इंटर्डियूस करवादेंगी ओ, तो क्या आलियान कंप्यूटर के टीचर है? उनसे तो पहले भी मेरी बात हो चुकी है दरअसल उन्होंने ही मुझे इंडरोल करने में मदद की है सही, ये तो बहतर है कि आप उनसे पहले ही बात कर चुकी है आपकी कुकिंग टीचर मिस आईशा होंगी क्या आपकी उनसे भी बात हुई है? नहीं, मेरी अभी उनसे बात नहीं हुई चलिए कोई बात नहीं, आज आपका उनसे भी तारूफ हो जाएगा मरियम आप सवेरा को कम्प्यूटर क्लास सक ले जाए और उनको क्लासिस के बारे में भी गाइड कर दीजेगा कि कौन सी क्लास कहा है चलिए सवेरा, मैं आपको ले चलती हूँ सीडिया चलने के बाद लेफ साइट को मुड़ते ही पहला रूम आफिस है जहां से हम अभी वापिस आए हैं इसके बाद एक रूम को जोड़कर दूसरा रूम आपकी कम्प्यूटर क्लास है असलाम आलियां, यह सवेरा है, आपकी न्यू स्टूडन असलाम आलियां सर आलियां, सवेरा, आपको यहां पर देखे, खोशी हुई, नई सुबा में खोशाम अदीद मरियम, आप इनको लेफ साइट पर, एंड वली चेर पर बिठा दे ओके अब मैं चलती हूँ बहुत शुक्रिया मरियम आपने मेरी बहुत मदद की है अरे कोई बात नहीं आपको जब भी मेरी मदद की जरूरत होगी मैं आपके मदद करूँगी आप मेरा नमबर भी लिख लें क्लास खतम होने पर आप मुझे कॉल कर लिजेगा ओके तो क्लास कल मैंने जो आपको फॉर्मेटिंग सिखाई थी सब उसे अपनी ओफिस फाइल पर अप्लाई करके दिखाईए मैं अभी आप सब की फाइल्स चेक करूँगा ओके तो सवेरा आप कीबड पर अपने हाथ रखिए कीज को प्रेस करने से स्क्रीन इडर आपको बताएगा कि आपने कौन से की प्रेस की है अब अपने लेफ हैंड की फिंगर एफ पर रखिए और उसके साथ साथ अपनी बागी फिंगर सेट कीजे अब अपने राइट हैंड की फिंगर जे पर रखिए और अपनी बागी फिंगर इसके साथ साथ वाली कीज पर सेट कर लीजे ओके अब अपके लेफ हैंड की स्मॉल फिंगर एपर है इससे प्रेस कीजे अब इसी फिंगर से ए से उपर वाली की को प्रेस कीजे गुड अब A से नीचे वाली की को प्रेस कीजिए अब अपनी स्मॉल फिंगर से इन तीन कीज को प्रेस करने के प्रेक्टिस कीजिए नाइस अब इसी तरह आपने बागी फिंगर से भी कीज को प्रेस करना है हर फिंगर से अपने त्री कीज प्रेस करनी है ओके सर ठीक है असलाम वालेकुम आपकी कम्पीटर की क्लास कम्प्लीट हो गई ओके मैं आती हूँ आपके पास ओके सवेरा कैसी लगी आपको आज की क्लास बहुत अच्छी मुझे बहुत अच्छा लगा सर ने मुझे टाइपिंग के बारे में बताया कि कौन सी की कहा है खुद टाइप करने का एहसास बहुत अच्छा था सही, चलिए अब मैं आपको आपकी नेक्स क्लास में ले जाती हूँ कम्पीटर क्लास के बिलकुल सामने जो दीवार है उस से थोड़ा सा आगे लेफ साइट को मुड़ते ही पहला रूम आपकी कोगिंग क्लास है असलाम आलेकुम मिस आईशा ये है आपकी न्यू स्टुडेंट सवेरा असलाम आलेकुम सवेरा कैसी है आप अलहमदुलिल्ला मैं ठीक हूं मिस ओके तो सवेरा क्या आपने पहले कभी कोगिंग की है जी मिस जब मैं ठीक थी तो थोड़ी बहुत कर लेती थी पर जब से मेरी आईसाइट गई है उसके बात से नहीं कोई बात नहीं आपको यहां बिना देखे बैस्रीन तरीपर से कुकिंग करना सिखाए जाएगा अच्छा आप यहां आएं मैं आपको सिखाती हूँ कि छोरी किस तरह से पकड़नी है और चीजों को किस तरह से कटिंग करना है तो कैसी रही आपकी यह वाली क्लास? कैसा गुज़र आपका पहला दिन? बहुत अच्छी मैं इसने बहुत ही अच्छे तरीके से गाइट किया मैंने उनकी बताय हुए तरीके से खुद प्यास को स्लाइसिस में काटा बहुत मज़ा आया मेरा आज का दिन बहुत अच्छा गुज़रा ऐसा लग रहा है कि मैं वो सब कुछ कर सकती हूँ जिसे मैं करना तो चाहती थी मगर कर नहीं पाती थी चलिए अब हम वैन के पास पहुँच गए हैं आप थोड़ा सा सर जुका कर उपर चड़िये और सामने वाली सीट पर बैट जाईए जिसे नहीं दोड़िये और सकते अब दोड़िये और सकते हैं